Hello dear students, very good morning to all of you. तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा लेक्चर। तो देखिए आज जो हमारा टॉपिक रहेगा it will be factors affecting Paramagnetism, कि हमारे पास कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके थ्रू आपका Paramagnetism जो है हमारे पास अफेक्ट होगा। ठीक है, प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हमने एक टॉपिक स्टडी किया था दैट इज़ मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी, जहाँ पे हमने ये स्टडी किया था कि हमारे पास Paramagnetism क्या होता है एंड डायमैग्नेटिज्म जो है वो क्या होते हैं आपके पास। तो आज इस लेक्चर के थ्रू हम ये जानेंगे कि हमारे पास Paramagnetism जो है वो किन किन फैक्टर्स के थ्रू जो है वो अफेक्ट होने वाला है। देखिए अगर मैं बात करूँ ना आपके पास एक सिंपल फ्री इलेक्ट्रॉन की, ठीक है, आपके पास एक फ्री इलेक्ट्रॉन है, कोई भी लिगेंड के इन्फ्लुएंस नहीं है उसके ऊपर, ओनली फ्री इलेक्ट्रॉन है, तो इसका मतलब है कि आपके पास फ्रीली मूव कर सकता है। ठीक है, तो वो फ्री इलेक्ट्रॉन जो है उसके केस में हमने मैग्नेटिक मोमेंट निकाली थी, तो उसकी जो हमारी मैग्नेटिक मोमेंट आती है that is given by this relation, ठीक है, mu S is equal to under root N into N plus two in units of Bohr magneton. ठीक है, एन हमारे पास क्या है, एन, एन हमारे पास जो है वो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, और this mu S stands for spin only magnetic moment. ठीक है, ये क्या है आपके पास, ये स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट है। अगर मैं बात कर रहा हूँ spin only magnetic moment for a free electron, तो इसका मतलब क्या हुआ, हमारे पास जो ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन है इलेक्ट्रॉन्स की, ठीक है, वहाँ पे आपके पास बिल्कुल जीरो होगी, कोई ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन नहीं है, क्योंकि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ स्पिन ओनली मोमेंट है। तो इन दैट केस हमारे पास मतलब क्या हुआ कि जो आपका इलेक्ट्रॉन्स होगा, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ अपने एक्सिस के राउंड जो है वो स्पिन कर रहा है। ठीक है, there is no orbital contribution. लेकिन अब आपको पता है कि हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स जो है वो फ्री नहीं होते हैं, हमारे पास जो भी मेटल एटम होगा वो कम्प्लेक्स बनाएगा, ठीक है, वो किसी ना किसी लिगेंड के साथ जो है बॉन्डेड होगा हमारे पास, जिसके थ्रू जो है हमारे पास कम्प्लेक्स बनेगा। तो डेफिनेटली हमारे पास लिगेंड्स जो है वो कुछ ना कुछ अफेक्ट डालेंगे हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर, क्योंकि जब भी हमारे पास कम्प्लेक्स बनेगा, ठीक है, whenever ligand combine with the metal atoms, तो हमारे पास जो है वो डेफिनेटली जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उस मेटल एटम के ऊपर, उनके ऊपर भी कुछ ना कुछ फ़र्क पड़ेगा ही, जिसके थ्रू जो है हमने ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ना है। तो इसका सिंपली मतलब ये हुआ कि अगर हमारे पास कम्प्लेक्स होगा, ठीक है, ड्यूरिंग जब भी कम्प्लेक्स फॉर्मेशन होगी हमारे पास, तो वहाँ पे हमारी जो मैग्नेटिक मोमेंट होगी वो स्पिन, स्पिन के ऊपर तो डिपेंड कर ही, कर ही रही है हमारे पास, लेकिन साथ में वहाँ पे आपके पास जो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम जो जनरेट होगी उसके ऊपर भी डिपेंड करेगी। और ये जो फैक्टर्स है आपके पास, ये मेनली डिपेंड करते हैं कि हमारे पास मेटल एटम जो है वो किस तरह का है, ठीक है, उसका नेचर किस तरह से है, उसके जो सराउंडिंग में एनवायरनमेंट है हमारे पास वो किस तरह का है। क्योंकि प्रीवियस लेक्चर के अंदर मैंने आपको हल्की सी इंट्रोडक्शन दी है क्वेंचिंग के बारे में कि हमारे पास जो है वो किस तरह से क्वेंचिंग जो होती है, ठीक है, किस तरह से हमारे पास जो लिगेंड की इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आपके पास वो इलेक्ट्रॉन्स के ऑर्बिटल मोशन को रोकती है। तो ये कुछ एक फैक्टर्स हैं कि आपके पास मेटल एटम का नेचर कैसा होगा, उसके अराउंड का एनवायरनमेंट कैसा है, उसके सराउंडिंग का एनवायरनमेंट कैसा है, उसके थ्रू जो है मैग्नेटिक मोमेंट जो है आपकी अफेक्ट होगी। तो चलिए थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ते हैं। देखिए मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं हमारे पास ट्रांजिशन मेटल कम्प्लेक्सेस की, they are usually concerned with the determination of number of unpaired electrons in the present in the complex. ठीक है, ये तो आप सभी को पता ही है।
जब भी हम बात करेंगे कि आपके पास कोई कम्प्लेक्स मैग्नेटिक है, ठीक है, डायमैग्नेटिक होगा या पैरामैग्नेटिक होगा, हम हमेशा ही बात करते हैं कि उसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन्स है या नहीं है। अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन्स है तो वो कम्प्लेक्स आपका पैरामैग्नेटिक होगा, अगर नहीं है आपके पास तो वो आपके पास कम्प्लेक्स जो है वो डायमैग्नेटिक होगा। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन्स होंगे हमारे पास वो कम्प्लेक्स उतना ही ज़्यादा पैरामैग्नेटिक करैक्टर जो है उसके अंदर इंड्यूस होता जाएगा, ठीक है। अब देखिए Paramagnetism कहाँ से ओरिजिनेट होता है, ये आपके पास दो तरह की मैग्नेटिक मोमेंट से ओरिजिनेट होता है, ठीक है। पहली है आपके पास स्पिन एंगुलर मोमेंटम, ठीक है, जो आपके पास स्पिन करने की वजह से जनरेट होती है, और सेकंड है आपके पास ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, जो कि आपके पास ऑर्बिटल मोशन के थ्रू जो है वो जनरेट होगी। अब देखिए Paramagnetism जो है हमारे पास ये तीन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, mainly depends on three factors. पहला है हमारे पास नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, जितने ज़्यादा अनपेड इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतना ही ज़्यादा हमारे पास पैरामैग्नेटिक करैक्टर होगा। सेकंड जो है हमारे पास that is your spectroscopic ground and the upper state, ठीक है, जो हमारे पास स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट होगी और जो हमारी अपर स्टेट होगी उनके ऊपर, ठीक है। तो अगर इन दोनों स्टेट्स के बीच में जो आपकी ग्राउंड स्टेट होगी और जो अपर स्टेट होगी उन दोनों की जो बीच की आपके पास डिस्टेंस है जिसको हम सेपरेशन बोलेंगे, ठीक है, अगर वो आपके पास थर्मल एनर्जी के ऑर्डर के बराबर हो, ठीक है, that is जो हमारे पास स्पेक्ट्रोस्कोपिक ग्राउंड स्टेट होगी एंड अपर स्टेट होगी, if the separation जो है उनके बीच में it is of the order of K T. इसके बारे में आप थोड़ा सा बाद में बताऊंगा मैं आपको। Then third factor मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, लिगेंड का रोल रहता ही है, ठीक है, strength and the symmetry of the electric field arising from the ligands present in the first coordination sphere, ठीक है, जो आपके पास कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर जो लिगेंड्स होंगे उनकी वजह से जो आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगी, ठीक है, वो किस तरह से हमारे पास मेटल्स के इलेक्ट्रॉन्स को अफेक्ट करेगी, ठीक है, उन फैक्टर्स के थ्रू जो है हमारे पास Paramagnetism जो है वो अफेक्ट होगा। तो अगर हम इन तीन फैक्टर्स को कंसीडर कर दें, ठीक है, तो हम Paramagnetism को चार वे में हम जो है वो आपके पास सब डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। पहला है आपके पास लार्ज मल्टीप्लेट सेपरेशन, ठीक है, चार तरह से हम डिवाइड करेंगे। पहला है आपके पास लार्ज मल्टीप्लेट सेपरेशन, मतलब जो हमारे पास एनर्जी सेपरेशन होगी, ठीक है, जो आपके पास सेपरेशन होगी दो एनर्जी लेवल्स के बीच में, ठीक है, अगर वो आपके पास ज़्यादा हो, ठीक है, it is greater than that of your thermal energy, that is your K T, ठीक है, जो रूम टेम्परेचर हमारे पास एनर्जी होती है that is thermal energy. अब देखिए ये वाला केस हमारे पास कब राइज होगा, लार्ज मल्टीप्लेट सेपरेशन। देखिए पहले मैं आपको एक, एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, हम यहाँ पे बात करने जा रहे हैं आपके पास जो हमारे पास डिफरेंट जे स्टेट्स होंगी, ठीक है, उनके बीच की जो एनर्जी सेपरेशन है हम यहाँ पे उनके बारे में बात कर रहे हैं। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे ना एक समझाने के लिए आपको यहाँ पे दो स्टेट्स बना दी हुई हैं, ठीक है, suppose these are your two J states, ठीक है, ये जे स्टेट्स है ये वाली, ठीक है, तो इनके बीच की जो सेपरेशन है हम यहाँ पे इसके बेसिस के ऊपर Paramagnetism को अफे-, अ, हम यहाँ पे बताएंगे, ठीक है। या तो ये जो एनर्जी सेपरेशन है, ठीक है, या तो ये हमारे पास बहुत ज़्यादा होगी, और ज़्यादा किससे होगी, जो हमारे पास थर्मल एनर्जी होती है, ठीक है, उससे। थर्मल एनर्जी मतलब हम इसको कंपेयर करेंगे इन टर्म्स ऑफ के टी, ठीक है, K stands for your Boltzmann constant, T is your temperature, ठीक है। तो या तो ये हमारी जो एनर्जी डिफरेंस है या तो इस थर्मल एनर्जी से ज़्यादा होगा, या इसके कंपेरेबल होगा, या इससे कम होगा।
तो इन्हीं के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो जिसमें से मेरा पहला केस कौन सा है, that is your large multiplet separation, मतलब जो सेपरेशन है हमारे पास दो जे स्टेट्स के बीच में वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। किसके कंपैरिजन में, जो हमारे पास थर्मल एनर्जी है, थर्मल एनर्जी और के टी, ठीक है, इसके कंपैरिजन में हमारे पास जो है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये केस कब अराइज होता है, ये केस हमारे पास तब अराइज होगा जब हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स जो हैं they are well shielded by the ligand effects. देखिए प्रीवियस लेक्चर के अंदर मैंने आपको बताया था कि हमारे पास क्वंचिंग कब होती है, क्वंचिंग तब होती है जब आपके पास लीगेंड्स की जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, ठीक है, जब मेटल के इलेक्ट्रॉन्स के साथ जो है वो इफेक्टिवली इंटरेक्ट कर देती है तो इलेक्ट्रॉन का जो मोशन है उसको रोक देती है, ठीक है। लेकिन मैंने आपको बताया था कि जब हम लेंथेनॉइड्स की बात करते हैं तो लेंथेनॉइड में हमारे पास क्या था कि वहाँ पे जो एफ सबशेल होती है उसकी इफेक्टिवली शील्डिंग होती है, ठीक है, वहाँ पे इफेक्टिवली शील्डिंग देखने को मिलेगी बाई जो ओवरलाइंग हमारे पास एस एंड पी ऑर्बिटल्स होते हैं वो इसको शील्ड कर देते हैं। तो जब शील्डिंग हो जाएगी हमारे पास एफ ऑर्बिटल्स की, तो इसकी वजह से हमारे पास क्या होगा, जो लीगेंड होगा, ठीक है, वो उतना इफेक्टिवली हमारे पास जो है वो इंटरेक्ट नहीं कर पाएगा उन इलेक्ट्रॉन्स के साथ, ठीक है। लीगेंड्स के इलेक्ट्रॉन्स इतने इफेक्टिवली इंटरेक्ट नहीं कर पाएँगे, तो जिसकी वजह से हमारे पास जो लीगेंड की इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, ठीक है, वो ऑर्बिटल के मोशन को नहीं रोक पाती है, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉन्स के मोशन को नहीं रोक पाएगी, जिसकी वजह से हमारे पास वहाँ पे सिग्निफिकेंट आपके पास ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन हमें देखने को मिलती है। और जो हमारे पास रिजल्टेंट ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम होती है, ठीक है, it becomes a very good quantum number, और वहाँ पे हमारे पास एल एंड एस जो है वो आपस में इफेक्टिवली कपल करते हैं, जिससे हमारे पास जो क्वांटम नंबर है वो जे अराइज होता है, ठीक है। तो मैं फिर से इसको एक बार रिपीट कर देता हूँ, ठीक है। हमारे यहाँ केस जो किस कब अराइज होगा, ये केस हमारा तब अराइज होगा जब हमारे जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है, they are get they get well shielded from the ligand fields, ठीक है, लीगेंड से बहुत अच्छी उनकी शील्डिंग हो जाएगी, ठीक है, लीगेंड्स की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं कर पाएगी हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर, ठीक है, हमारे जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है वो प्रोटेक्टेड रहेंगे। तो अगर हमारी जो ग्राउंड स्टेट है, ठीक है, अगर हमारी जो ग्राउंड स्टेट होगी, it get separated from its next higher excited state, जो हमारी ग्राउंड स्टेट होगी और जो उसकी नेक्स्ट हायर स्टेट होगी, अगर उन दोनों का बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है, ठीक है, uh, अगर वो आपके पास थर्मल एनर्जी से ज़्यादा हो, ठीक है, तो अगर हमारे पास जो है वो लोअर और जो हायर जे स्टेट्स होगी, ठीक है, नेक्स्ट जो आपके पास इमीडिएट नेक्स्ट जे स्टेट्स होगी, अगर उनके बीच में एनर्जी डिफरेंस ज़्यादा है, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक स्टेट मेरे पास ये है, ठीक है, this is your ground state, ये मेरे पास ग्राउंड स्टेट आ गई, and this is your next immediate state, ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे जे स्टेट्स के बीच में, ठीक है, तो इनके बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है दिस वन डेल्टा ई, मान लो ये एनर्जी डिफरेंस जो है आपके पास जो आपको थर्मल एनर्जी है उससे ज़्यादा है के टी, ठीक है, इससे ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या होगा, जो मोस्ट ऑफ आपके मॉलिक्यूल्स होंगे, इलेक्ट्रॉन्स होंगे, वो ग्राउंड स्टेट में ज़्यादा रहेंगे क्योंकि उनको ज़्यादा एनर्जी चाहिए ना यहाँ पे एक्साइटेड स्टेट तक जाने के लिए, ठीक है, तो मोस्टली वो आपके पास कहाँ रहेंगे, इस ग्राउंड स्टेट के अंदर ही रहेंगे। तो जब ऐसी हमारे पास कंडीशंस अराइज होंगी, ठीक है, तो वहाँ पे हमारे पास जो स्पिन ऑर्बिट कपलिंग है, ठीक है, वो सिग्निफिकेंट होगी। क्यों? क्योंकि हमारे पास क्या हो रहा है, जैसा मैंने आपको बताया, लीगेंड्स की जो आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड है वो हमारे पास जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है उनको उतना अफेक्ट नहीं कर रही है, ठीक है।
तो हमें डेफिनेटली आपके पास जो है एक सिग्निफिकेंट हमारे पास और ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम देखने को मिलेगी, मतलब एल जो है हमारे पास वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, एस तो हमारे पास है ही है ऑलरेडी, ठीक है। तो एल और एस के बीच में आपको कपलिंग देखने को मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि अब एल जो है आपका एक अच्छा क्वांटम नंबर होगा, ठीक है, it becomes a very good quantum number. ऐसा नहीं कि वहाँ पे आपके पास ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन नहीं हो रही, ऑर्बिटल मूवमेंट नहीं शो हो पा रही है आपके पास, ठीक है। जब हमारे पास अच्छी खासी शील्डिंग हो रही है हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की, लीगेंड की इलेक्ट्रिक फील्ड उनको इन्फ्लुएंस नहीं कर पा रही है, तो डेफिनेटली हमारे पास एक अच्छी ऑर्बिटल, अ, रिजल्टेंट हमारे पास ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम आपको देखने को मिलेगी, which will couple with the resultant, uh, spin angular momentum, और जिससे हमारे पास जो क्वांटम नंबर है आपका दैट इज़ योर जे, ठीक है, वो अराइज होगा, जिसको हम एल एस कपलिंग भी बोल सकते हैं। और जे की वैल्यू जो होती है वो आपके पास it, uh, it takes, uh, it takes all the possible values from L plus S से लेके एल माइनस एस तक, ठीक है। ये तो आप सभी को पता ही होगा कि अगर हमारे पास शेल जो है अगर मोर देन हाफ फील्ड होती है, ठीक है, अगर if, if a sub shell, if a sub shell is more than half filled, तो जे जो होती है इसकी वैल्यूज एल प्लस एस तक होती हैं, ठीक है, एल प्लस एस की वैल्यू होगी। अगर शेल जो है it is less than half filled, then हमारे पास एल माइनस एस वैल्यूज होती हैं हमारे पास फॉर द ग्राउंड स्टेट, ठीक है। लेकिन due to L S coupling जब भी हमारे पास होगी तो जे यहाँ पे हम क्या, हम यहाँ पे ये बोलेंगे कि हमारे पास जितनी भी पॉसिबल वैल्यूज़ होंगी वो सारी की सारी पॉसिबल वैल्यूज़ जो है वो यहाँ पे ले सकता है। और ये वो वैल्यूज़ कौन सी होगी, ये वो होगी वो जो कि डिपेंड करेगी आपके पास कि ग्राउंड स्टेट हमारी जो है आपके पास वो वाली वैल्यूज़ जिनके थ्रू जो है हमारे पास ग्राउंड स्टेट निकलती है, विच डिपेंड्स अपॉन की वेदर हमारी शेल जो है मोर देन हाफ फील्ड है या लेस देन हाफ फील्ड है, ठीक है। तो इस केस में, अ, जो आपकी मैग्नेटिक मोमेंट होगी इसको हम किस तरह से निकालेंगे, जैसे मैंने आपको बताया एनर्जी डिफरेंस जो है हमारे पास it is greater than that of K T, ठीक है। एनर्जी डिफरेंस आप सभी को पता है एच न्यू के इक्वल होता है हमारे पास, ठीक है। This should be greater than the K T thermal energy, ठीक है। मॉलिक्यूल्स हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो आपके पास ग्राउंड स्टेट में रहेंगे, तो इस केस में हमारे पास इफेक्टिवली कपलिंग होगी एल और एस के बीच में और जे क्वांटम नंबर निकल के आएगा। तो हमारे पास जो मैग्नेटिक मोमेंट है, मैग्नेटिक मोमेंट होगी, ठीक है, हमने निकाली भी है ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर के अंदर, this is given by G under root J into J plus one, ठीक है। और जी क्या है आपके पास, this is called as your Lande's G factor, ठीक है। और जे क्या है आपके पास, J is called as your, this is your total and जो आपके पास टोटल मैग्नेटिक मोमेंट होगी आपके पास due to the L plus S दोनों की वजह से आपके पास, ठीक है, उसको हम जे से रिप्रेजेंट कर देंगे। और जो हमारा लंडे स्प्लिटिंग फैक्टर जी है, ठीक है, इसकी जो वैल्यूज होती हैं this is one plus J into J plus one, ठीक है, plus S into S plus one minus L into L plus one divided by two J into J plus one, ठीक है, where J is your overall angular, uh, momentum quantum number, ठीक है। इसको हम क्या बोल सकते हैं, this is called as your overall, uh, magnetic, uh, overall angular momentum quantum number.
चलो फिलहाल के मैंने यहाँ पे लिख दिया J is called as your overall angular momentum quantum number. तो देखिए in, in presence of magnetic field, ठीक है, जिसकी स्ट्रेंथ हमारे पास एच होगी, ठीक है, जे जो है हमारे पास ये two J plus one states के अंदर स्प्लिट हो जाएगा, ठीक है। For in, in presence of magnetic field हमारे पास जो नंबर ऑफ पॉसिबल ओरिएंटेशंस होंगी for the J that is given by two J plus one, ठीक है, इतनी स्टेट्स हमारे पास पॉसिबल होगी वहाँ पे। अ, जब हमारे पास जे इंटरेक्ट करेगा मैग्नेटिक फील्ड के साथ तो हर एक जो हमारी स्टेट होगी this is separated by, uh, its intermediate neighbour, uh, neighbour by an energy given by G Bohr magneton. तो ये तो आपको क्लियर है कि हमारे पास सच जो हमारे पास मैग्नेटिक मोमेंट होगी वो लेंथेनॉइड केसेस के हमारे लेंथेनॉइड आयंस के अंदर जो है वो देखने को मिलेगी। तो जो हमारे मोस्ट ऑफ लेंथेनॉइड आयंस होते हैं they have ground state, uh, with very well defined J values, ठीक है। उनकी जो हमारे पास लेंथेनॉइड आयंस होंगे उनके अंदर हमारे पास जो ग्राउंड स्टेट्स होंगी, ठीक है, उनके अंदर आपको वेल डिफाइंड जे वैल्यूज़ जो हैं वो देखने को मिलेगी एट ऑर्डिनरी टेम्परेचर। तो अगर हम यूज़ करें, if we use this equation to calculate the magnetic moment in case of, uh, lanthanoid ions, ठीक है, तो पहले हमें जी, जी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है, जो कि आपके पास एल के ऊपर डिपेंड भी करेगा, एस के ऊपर भी डिपेंड करता है, जे के ऊपर डिपेंड भी करता है, ठीक है। तो वहाँ से हम जी की वैल्यू निकाल देंगे, लैंडे स्प्लिटिंग फैक्टर, ठीक है, और जे तो आपने निकाला ही होगा ऑलरेडी, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपकी शेल जो है लेस देन हाफ फील्ड है या मोर देन हाफ फील्ड है, तो ये सब वैल्यूज़ पुट करके हम यहाँ से, अ, जो आपके पास मैग्नेटिक मोमेंट होगी in case of lanthanoid ion उसको निकाल सकते हैं, ठीक है। उसको हम कंपेयर कर सकते हैं विद our experimental values की हमारे पास जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ हैं क्या उसके साथ ये वैल्यूज़ जो है हमारे पास को-, अ, कोइंसाइड करती हैं या नहीं करती हैं। तो आफ्टर कंपैरिजन हम क्या देखते हैं, हमें ये देखने को मिलता है कि हमारे पास जो वैल्यूज़ होती हैं फॉर the lanthanoid ions, ठीक है, they are usually in close agreement, ठीक है, जो हमारे पास एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ निकल के आती हैं, ठीक है, जो हम एक्सपेरिमेंट से निकालेंगे और जो मैग्नेटिक मोमेंट हमने कैलकुलेट की है खुद से, ठीक है, तो जब, अ, बाय यूजिंग जो इक्वेशन नंबर वन थी हमारे पास, तो जब हम उन दोनों को कंपेयर करते हैं तो हमें ये देखने को मिलता है कि हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो है एक दूसरे के साथ जो है वो, अ, एग्री करती हैं, कुछ एक आयंस को छोड़ के, जिसमें हम हमारे पास यूरोपियम और सेमोरियम आयन जो हमारे पास आयंस हैं, ठीक है, ये थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखना, जब भी आपके पास यूजली लेंथेनॉइड का केस आएगा, कुछ ऐसा जहाँ पे आपको मैक्सिमम गड़-, कुछ गड़बड़ जैसी देखने को मिलती है, तो वहाँ पे सबसे बड़े कल्प्रिट यही दो पाए जाते हैं, यूरोपियम एंड सेमोरियम आयंस। तो इनकी जो मैग्नेटिक मोमेंट होती है हमारे पास, ठीक है, वो जो हम एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज़ निकालते हैं उससे बिल्कुल भी एग्री नहीं करती है, ठीक है। अब ऐसा क्यों है, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं यूरोपियम थ्री का। तो देखिए हमारा जो यूरोपियम होता है इसका जो एटॉमिक नंबर है this is fifty, sorry sixty three, ठीक है। एंड, uh, अगर मैं सिर्फ यूरोपियम की बात करूँ तो this is F seven S two, ठीक है, this is F seven S two होता है, लेकिन यहाँ पे प्लस थ्री आयन लिया हुआ है हमने, तो तीन इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे, we get F six configuration, ठीक है, एफ सिक्स कन्फिग्रेशन होगी इसकी। तो by using F six configuration हम यहाँ पे जो आपके पास एल और एस है, ठीक है, इसकी वैल्यूज़ हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो छः इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। I hope कि आपको ग्राउंड स्टेट वगैरह एल और S, resultant S resultant L निकालना आता हो, ठीक है। छः इलेक्ट्रॉन्स आप इनको फिल कर दो, अ, डिफरेंट ऑर्बिटल्स के अंदर।
इनकेस अगर आपको नहीं आता तो यहाँ पे आप सीख लो, ठीक है, चाहे आपके पास डी, डी शेल हो चाहे जो भी हो, ठीक है, इस तरह से, या फिर पी, पी शेल हो, आपने इस तरह से सबसे पहले उनके ऑर्बिटल शो करने हैं। जैसे पी में तीन होते हैं, डी में पाँच होते हैं, एफ से में सेवन होते हैं, ठीक है, वो सेवन ऑर्बिटल्स बनाने हैं और उनके ऊपर जो उनकी वैल्यूज होती है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर्स की वो लिखनी है, ठीक है, फ्रॉम प्लस टू नेगेटिव तक। जैसे पी सब शेल के अंदर हमारे पास plus one zero minus one तीन ऑर्बिटल्स हैं, तो तीन ही हमारे पास वैल्यूज होती हैं, प्लस वन जीरो और माइनस वन। डी में प्लस टू से लेके माइनस टू तक हमारे पास पाँच वैल्यूज़ होती हैं। तो इसी तरह से हमारे पास एफ सब शेल के लिए हमारे पास सेवन वैल्यूज़ होती हैं हमारे पास for the magnetic quantum number, that is plus three से लेके माइनस थ्री तक, जिसके अकॉर्डिंगली हमारे पास सेवन ऑर्बिटल्स यहाँ पे बन के आते हैं, ठीक है। तो इनमें आपने छः इलेक्ट्रॉन्स फिल करने हैं अकॉर्डिंग टू हंड्स रूल, ठीक है। सभी के सभी ऑर्बिटल्स जो होने चाहिए पहले सिंगली फील्ड होने चाहिए, ठीक है, उसके बाद आपने पेयरिंग करनी है, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, इन सभी के जो भी मैग्नेटिक क्वांटम नंबर की वैल्यूज़ हैं सभी को आपने ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स हैं इस ऑर्बिटल में, इसके लिए वैल्यू है तीन plus two five plus one six, ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो, ठीक है। तो this will becomes three plus two plus one plus zero minus one and minus two, ठीक है। तो this will become six minus three, तो एल आ गया मेरे पास थ्री, ठीक है, एल बिकम्स थ्री। तो रिजल्टेंट एल की वैल्यू कितनी है, तीन है, छः इलेक्ट्रॉन्स है हमारे पास, ठीक है, सभी की spin one by two one by two होगी, ठीक है। तो नेट जो हमारे पास यहाँ पे रिजल्टेंट एस की वैल्यू आएगी this is simply six by two, ठीक है, एन बाई टू जो मैंने आपको बताया था, N stand for number of unpaired electrons, तो छः अनपेड अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो six by two which is equal to three, ठीक है। तो अब देखिए अगर हमारी शेल जो है अगर मोर देन हाफ फील्ड हो तो हम एल प्लस एस लिखते हैं, ठीक है। जे के लिए जे की वैल्यूज़ कितनी होंगी, एल प्लस एस, अगर मोर देन हाफ फील्ड हो, लेकिन ये कौन सी है, लेस देन हाफ फील्ड है, तो वैल्यूज़ कितनी आएंगी, एल माइनस एस आएंगी। तो एल कितना है, तीन है, एस कितना है, तीन है, तो इसके लिए जे की वैल्यू हो जाएगी आपके पास ज़ीरो। अगर जे हमारा ज़ीरो आता है तो जो आपके पास मैग्नेटिक मोमेंट होगी, ठीक है, जो आपके पास हमने ये निकाल ली है, ठीक है, this is G under root J into J plus one, ठीक है। सिमिलरली एल भी है, एस भी है, जे भी है, आप यहाँ से जी की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं by using this Born Landis equation जो मैंने आपको बताई है ये वाली, ठीक है। यहाँ से यूज़ करके आप जी भी फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। जब डिफरेंट केसेस होंगे वहाँ पे आपने इन, इन, इस तरह से निकालने हैं। तो यहाँ पे अगर मेरे पास जे ही जीरो है तो डेफिनेटली इफेक्टिव मैग्नेटिक मोमेंट भी जीरो आएगी। तो इसी वजह से हमारे पास जो कैलकुलेटेड, जो हमने कैलकुलेट की और जो हमारे पास एक्सपेरिमेंटल होती है वो आपस में डिफर हो जाती है, दूसरे से अलग अलग होती हैं। तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है आपके पास स्पेशली यूरोपियम में और समरियम में। अब देखिए ये जो डिफरेंस होता है ना एनर्जी का, this difference in the energy because of the magnetic field of strength H and the spin orbit coupling जो है, this is around 300 per centimetre for the europium three, ठीक है। ये जो एनर्जी डिफरेंस होता है हमारे पास कितना होता है, 300 पर सेंटीमीटर होता है यूरोपियम थ्री आयंस के लिए हमारे पास। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारे पास एनर्जी डिफरेंस होगा जे स्टेट्स का यूरोपियम थ्री और समोरियम थ्री के लिए, अगर वो यहाँ पे आपके पास बहुत कम देखने को मिलेगा तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर एनर्जी डिफरेंस कम है हमारे पास If this energy difference, ठीक है, ये जो जे स्टेट्स का एनर्जी डिफरेंस है समोरियम और यूरोपियम थ्री के लिए, अगर ये कम होगा तो that means हमारे पास ये स्टेट्स पास पास में होंगी, जो हमारी एक्साइटेड स्टेट होगी, ठीक है, this is closer to the ground state, ठीक है, किसके लिए, फॉर दी यूरोपियम थ्री और सेकंड कौन सा है हमारा समोरियम थ्री, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो हम ये बोल रहे हैं कि हमारे पास जब एनर्जी डिफरेंस ज़्यादा है तो मोस्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो आपके पास ग्राउंड स्टेट में ही होंगे, लेकिन जब एनर्जी डिफरेंस यहाँ पे आपके पास जो है इन दो आयंस के केस में आपके पास कम है तो जरूरी नहीं है कि सारे के सारे ग्राउंड स्टेट में होंगे। जो आपके पास फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे हमारे पास, they are also found in the excited state, वो आपको एक्साइटेड स्टेट में भी देखने को मिलेंगे। So this is in accordance to the Boltzmann distribution law, ठीक है। तो रूम टेम्परेचर के ऊपर आपको कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो आपको, आपको एक्साइटेड स्टेट्स के अंदर भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो अगर मैं मैग्नेटिक मोमेंट निकालने जाऊँ सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड स्टेट को लेके, ठीक है, अगर मैं सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड स्टेट को लेके ही अगर मैं मैग्नेटिक मोमेंट निकालने जाऊँ, ठीक है, तो हमारे पास इसकी जो मैग्नेटिक मोमेंट होगी इन आयंस की, ठीक है, वो नहीं निकल पाएगी, ठीक है। We can not calculate the magnetic moment for these, these two ions, ठीक है। अगर मैं सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड स्टेट को ही निक-, लेके चलूँ, मुझे वहाँ पे एक्साइटेड स्टेट्स को भी कंसीडर करना पड़ेगा। तो यही सब कुछ यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, ठीक है। अगर हमारे पास एनर्जी डिफरेंस जो है आपके पास बहुत कम होगा, ठीक है, if the difference in the energy of the ground and the excited states is small, तो जो थर्मल एनर्जी होगी, ठीक है, जो आपके पास रूम टेम्परेचर के ऊपर जो आपको एनर्जी अवेलेबल होगी, ठीक है, वो आपके पास इतनी सफिशिएंट है, ठीक है, जो थर्मल एनर्जी होगी इलेक्ट्रॉन्स की, it is sufficient to promote the electrons from the ground state and partially populate the higher excited state. जो मैंने अभी भी आपको बताया कि इलेक्ट्रॉन्स ग्राउंड स्टेट में नहीं होंगे, वो एक्साइटेड स्टेट में भी चले जाएँगे, ठीक है। अब इस फैक्टर्स की वजह से हमारे पास जो मैग्नेटिक मोमेंट होगी, they are not likely to be determined by the ground state configuration. सिर्फ ग्राउंड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन को कंसीडर करके ही जो है हम मैग्नेटिक मोमेंट नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने जो निकाला है this is only through the ground state, ठीक है, हम यहाँ पे ग्राउंड स्टेट का ही यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का हमें ध्यान में रखना होगा, ठीक है। अ, इस फैक्टर की वजह से हम मैग्नेटिक मोमेंट जो है उनको हम डिटरमाइन नहीं कर सकते, ठीक है, अगर हम सिर्फ ग्राउंड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन ही कंसीडर करें, अ, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, but measuring of the magnetic moment at low temperature prevents the population at higher excited state. अगर हम टेम्परेचर जो है आपके पास लो कर दें, ठीक है, तो मोस्ट ऑफ मॉलिक्यूल्स जो है आपके पास ग्राउंड स्टेट में ही रहेंगे, जो आपकी एक्साइटेड स्टेट्स है वो उतनी ज़्यादा पॉपुलेट नहीं होगी, ठीक है। लो टेम्परेचर के ऊपर आपके पास आप मोशन रोक रहे हैं। अब देखिए जो हमारी एक्साइटेड स्टेट्स होंगी उनके लिए जो जे वैल्यूज़ हैं वो आपके पास हाई होती हैं ग्राउंड स्टेट से, तो जो मैग्नेटिक मोमेंट होगी they are higher than those considering only higher states. यहाँ पे एक ग्राफ मैंने ड्रॉ किया हुआ है, this is the magnetic moment in Bohr magneto magnetons for the lanthanoid elements, ठीक है, जो भी आपके लेंथेनॉइड एलिमेंट्स हैं तो यहाँ पे उनकी मैग्नेटिक मोमेंट लिखी गई है, ठीक है। जो मैक्सिमम मैग्नेटिक मोमेंट होती है लेंथेनॉइड्स में that is for this This one that is your dysprosium, ठीक है, इसके, डिस्प्रोशियम इसके लिए सबसे ज़्यादा मैग्नेटिक मोमेंट जो है आपके पास लेंथेनॉइड्स में देखने को मिलती है। एंड ये हमारा यूरोपियम है, ठीक है, it lies here. Similarly अब हम कंसीडर करते हैं हमारे जो नेक्स्ट केस है that is small multiplet separation. अगर हमारे पास जो दो जे स्टेट्स है, अगर उनके बीच में जो हमारे पास एनर्जी डिफरेंस है, अगर वो आपके पास बहुत स्मॉल हो compare to your thermal energy, ठीक है, के टी, ठीक है, लाइक this के हमारे पास अब दो स्टेट्स हैं इस तरह से, ठीक है, अब इनके बीच का जो डिफरेंस है, ठीक है, ये आपके पास जो है this is कम होगा compare to your thermal energy, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसको हम बोलेंगे स्मॉल मल्टीप्लेट सेपरेशन, ठीक है, इनके बीच की जो सेपरेशन है that is small. तो ये केस हमारा तभी अराइज होगा जब आपके पास जो सक्सेसिव जे वैल्यूज़ है हमारे पास, ठीक है, जो सेपरेशन होगी बिटवीन सक्सेसिव जे वैल्यूज़ अगर आपके पास स्मॉलर होगी तो इसका मतलब क्या होगा, हमारे जो मेटल आयंस होंगे, ठीक है, मोस्ट ऑफ मेटल आयंस के केसेस में हमारे पास जो हमारी ग्राउंड स्टेट होगी, ठीक है, वो आपके पास इक्वली जो है वो ऑक्यूपाइड होगी by the various metal ions at the room temperature. तो जब अब हमारे पास जब सेपरेशन आपके पास बहुत कम है तो इस केस में हमारे पास क्या होगा कि हमारे पास जब ऐसी कंडीशन हमारे पास ओरिजिनेट होगी तो वहाँ पे हमारे पास जो स्पिन ऑर्बिट कपलिंग होगी वो अब, अब हमारे पास जो है वो नेग्लिजिबल हो जाएगी, ठीक है, अब वो ऑपरेट नहीं होगी तो उसको हम इग्नोर कर देंगे। अब देखिए टू अंडरस्टैंड it कि हमारे पास क्यों वहाँ पे एल एस कपलिंग जो है वो इतनी ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है, ठीक है। Let us consider a case for D two metal ions. तो अगर मैं डी टू मेटल आयन का केस कंसीडर करता हूँ तो मेरे पास देखिए उसकी जो ग्राउंड स्टेट होती है वो होती है आपके पास थ्री एफ। सो देखिए this is your D two, ठीक है। डी टू के लिए हमारे पास दो तरह की स्टेट्स बन के आती है, एक तो सिंगलेट बनती है, एक बनती है आपके पास ट्रिपलेट, ठीक है, जिसमें हमारी जो ग्राउंड स्टेट होती है that is your three F, ठीक है, थ्री एफ हमारे पास ग्राउंड स्टेट्स है। और हमारे पास यहाँ पे जो डिफरेंट जे स्टेट्स जो यहाँ से अराइज होंगी that are three F two, three F three and three, three F four, जहाँ पे आपके पास जे जो है it can take all the possible values जो भी आपके पास हो सकती हैं। क्योंकि देखिए फॉर द थ्री एफ हमारे लिए जो एल की वैल्यूज़ होगी थ्री एफ के लिए L will be your three और जो रिजल्टेंट एस होगा this will be your one, ठीक है, तभी हमारी स्पिन मल्टीप्लिसिटी जो है वो थ्री आएगी, two S plus one equal to three, ठीक है। तो जो हमारे पास जे की वैल्यू होगी, ठीक है, जो ऑल पॉसिबल वैल्यूज़ है फ्रॉम एल प्लस एस से लेके एल माइनस एस तक, ठीक है, तो this will be three plus one four, ठीक है, यहाँ से लेके कहाँ तक जाएगी थ्री माइनस वन टू, तो फोर और टू के बीच में कितना आएगा थ्री, तो ये वैल्यूज़ आएंगी फोर थ्री टू, ठीक है, ये हमारे पास जे स्टेट्स हैं three F four, three F three, three F two. तो जो एनर्जी होगी हमारे पास, ठीक है, द जो हमारे पास एनर्जी होगी मेटल आयंस की which are almost equally distributed in all these J states for the ground state term, this is our, this is equal to the, this is equal to the energy when all the metal ions occupy the Ground term for which our spin orbit coupling जो है this is not operative. देखिए बोलने का मतलब ये है कि हमारे पास जो एनर्जी होगी मेटल आयंस की, ठीक है, जो कि इक्वली जो है वो डिस्ट्रीब्यूट की गई है इन जे स्टेट्स के अंदर, ठीक है, for the ground term of the ground term this is almost equivalent to the, जब हमारे पास सारे के सारे जो मेटल आयंस होंगे they will occupy the ground term, ठीक है, जहाँ पे हमारे पास स्पिन ऑर्बिट कपलिंग जो है वो ऑपरेटिव नहीं होती है, ठीक है। तो इस केस में हमारे पास क्या होगा, जो आपके पास एल और एस होंगे हमारे पास, ठीक है, वो सेपरेटली जो है वो अलग अलग से जो है वो मैग्नेटिक फील्ड के साथ इंटरेक्ट करेंगे, ठीक है, दोनों अलग अलग से इंटरेक्ट करेंगे, मतलब we have independent interactions with the magnetic field, ठीक है। एल और एस वेक्टर्स की हमारे पास अलग से इंटरेक्शंस होंगी मैग्नेटिक फील्ड के साथ, और जे जो हमारे पास क्वांटम नंबर है वो यहाँ से अराइज नहीं होगा। सो फॉर दिस हमारे पास जो इफेक्टिव मैग्नेटिक मोमेंट होगी this will be given by this equation, ठीक है, ड्यू टू जो एल वेक्टर होगा हमारे पास जब ये इंटरेक्ट करेगा मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फील्ड के साथ, this will generate orbital magnetic moment and S vector will generate your spin magnetic moment. तो इन दोनों का जो सम होगा हमारे पास this will give you net magnetic moment which is given by under root four S into S plus one plus L into L plus one. This is the effective magnetic moment जब हमारे पास मल्टीप्लेट सेपरेशन जो है वो आपके पास बहुत कम देखने को मिलेगी। तो ऐसा बिहेवियर हमें कहाँ देखने को मिलता है? ऐसा बिहेवियर हमें देखने को मिलता है usually in the first transition series, ठीक है। जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज़ के हमारे पास जो मेटल आयंस होते हैं वहाँ पे हमारे पास ऐसा केस देखने को मिलता है जब हमारे पास जो ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन जो होती है मैग्नेटिक मोमेंट के लिए this is not completely quenched, ठीक है। ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन भी हम कंसीडर कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। मैं I am not considering only spin only magnetic moment, I am also considering the orbital magnetic moment, ठीक है। So this is a case for the first transition series, uh, the orbital contribution to magnetic moment is effective here, ठीक है, it is not completely quenched, ठीक है। क्वेंचिंग जो होगी हमारे पास this occurs specially for manganese two, iron, uh, iron three, gadolinium three, ठीक है, एज these they obeys. जब क्वेंचिंग हो जाएगी तो हमारे पास ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन जीरो हो जाएगी, ये फैक्टर खत्म हो जाएगा, तो हमारे पास जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट आएगी वो ओनली स्पिन की वजह से आएगी, ठीक है। This is only due to the spin only formula की वजह से हम मैग्नेटिक मोमेंट निकालेंगे। लेकिन जहाँ पे भी आपके पास डी और एफ ग्राउंड स्टेट्स आती हैं हमारे पास, they possess some orbital angular momentum. तो यहीं से हमारा जो थर्ड केस राइज होता है that is your spin only moment, ठीक है। जब हमारे पास क्वेंचिंग हो जाएगी, ठीक है, when there is quenching मतलब नो ऑर्बिटल मोशन, ठीक है, ऑर्बिटल मोशन जो है इलेक्ट्रॉन का खत्म हो जाएगा, तो उस केस में जो एल होगा हमारे पास ये वाला, ठीक है, इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, this factor is equal to zero, L will be zero, तो ये सारा का सारा फैक्टर जीरो हो जाएगा क्योंकि हमारे पास ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन नेग्लिजिबल है। तो हमारे पास जो इफेक्टिव मैग्नेटिक मोमेंट होगी this is given by only this formula, ठीक है। और एस हमारे पास जो होता है this is N by two number of unpaired electrons, तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। Mu effective will be your S into four S into S plus one जहाँ पे हमारा moment will be N into N plus two under the root, ठीक है, in units of Bohr magneton. तो इस तरह से, इस तरह से जो है हम स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट निकाल सकते हैं, लेकिन कब, जब हमारे पास जो है वो क्वेंचिंग होगी, ठीक है, we have to consider the quenching scenario. Now our last case is with the heavy atoms, ठीक है। अ, ये जो हमारे पास सिचुएशन राइज होगी, it, it, uh, this arises in case of our heavy atoms, ठीक है। जो हमारे second and third transition series के जो हमारे पास कम्प्लेक्सेस होते हैं, दे यूजुअली स्पिन पेयर्ड होते हैं, ठीक है, स्पिन पेयर्ड कम्प्लेक्सेस बनते हैं उनके साथ हमारे पास। सो, जब भी हमारे पास किसी एटम के अंदर, अ, odd number of unpaired electrons होंगे, ठीक है, तो जो मैग्नेटिक मोमेंट होगी it corresponding रफली टू दी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ठीक है, that is our Paramagnetism. जब हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, हमारे पास odd number of unpaired electrons होंगे, तो Paramagnetism इंड्यूस्ड होगा। और जब हमारे पास इवन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो डेफिनेटली हमारे पास वहाँ पे आपको डायमैग्नेटिज्म जो है देखने को मिलेगा। लेकिन जो हमारे कम्प्लेक्सेस होते हैं second and third transition series के जो, अ, एलिमेंट्स बनाएँगे, ठीक है, विद the ligands, वो हमारे पास यूजुअली स्पिन पेयर्ड होते हैं, ठीक है। स्पिन पेयर्ड कम्प्लेक्सेस है तो मतलब वहाँ पे हमारे पास मोस्ट ऑफ टाइम आपको, अ, डायमैग्नेटिज्म ही देखने को मिलेगा। लेकिन अगर फिर भी आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स जो है वहाँ पे होंगे तो रफली जो उनकी मैग्नेटिक मूवमेंट होगी वो एक सिंगल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ही होगी, क्योंकि बाकी जो आपके इलेक्ट्रॉन्स होंगे दे आर यूजुअली पेयर्ड, ठीक है, वो सारे के सारे पेयर्ड में ही होंगे। तो हाँ, मोस्टली आपके पास एक आधा इलेक्ट्रॉन्स ही बचेगा ऐसा जो आपके पास अनपेयर्ड होगा। तो मैग्नेटिक मोमेंट जो होगी वो उसी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की वजह से जो है वो वहाँ पे अराइज होगी। तो अब ऐसा क्यों हो रहा है कि आपके पास जो हमारे पास second and third transition series के जो एलिमेंट्स हैं वो आपके पास स्पिन पेयर्ड कम्प्लेक्सेस दे रहे हैं, ठीक है। तो देखिए अब जब हम बात करेंगे second and third transition series की, तो हमारे पास जो डी ऑर्बिटल इन्वॉल्व होगा that is your four D second के लिए, थर्ड ट्रांजिशन सीरीज में आपके पास फाइव डी ऑर्बिटल आ जाएगा, ठीक है। अब इनका जो साइज है, देखिए four D and five D जो आपके पास ऑर्बिटल्स होंगे, इनका साइज जो है वो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज का जो ऑर्बिटल है थ्री डी उसके कंपैरिजन में ज़्यादा बड़ा होगा। जैसे मैं आपको यहाँ समझाने के लिए बनाता हूँ, मान लो this is our, uh, three D orbital, ठीक है, ये मैंने आपके पास एक ऑर्बिटल बनाया, this is your three D, ठीक है। अगर मैं बात करूँगा फोर डी ऑर्बिटल्स के लिए, ठीक है, मेटल आयन होगा विद फोर, अ, जिसके लिए फोर डी ऑर्बिटल मैं ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, जस्ट मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं कर रहा हूँ कि कौन सा ऑर्बिटल है ये। तो फोर डी में क्या होगा, थोड़ा सा बड़ा होगा इसके कंपैरिजन में, ठीक है, this is little bit much bigger comparison to compare to three D orbitals, क्योंकि थोड़ा साइज ज़्यादा होगा। लेकिन अगर मैं बात करूँगा फाइव डी ऑर्बिटल्स के लिए, तो फाइव डी इससे भी ज़्यादा बड़ा होगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा साइज और ज़्यादा बड़ा हो गया हमारे पास, ठीक है। तो इस तरह से हमारा बड़ा ऑर्बिटल बन के आएगा, ठीक है। अब देखिए थ्री डी ऑर्बिटल है, ठीक है, अब हमारे यहाँ पे हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे इस तरह से, ठीक है, दो पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, तो इनके बीच में जो रिपल्शंस होंगी that is inter electronic repulsions, दो इलेक्ट्रॉन्स के बीच की रिपल्शन जो है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी आपके पास थ्री डी के केस में, ठीक है। अब यही रिपल्शन थोड़ी सी कम हो जाएगी फोर डी के केस में, क्योंकि ऑर्बिटल ज़्यादा बड़ा हो गया है तो इलेक्ट्रॉन्स को ईजिली अकोमोडेट कर पाएगा, लेकिन फाइव डी में ये रिपल्शंस और भी ज़्यादा कम हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पे आपके पास ऑर्बिटल का साइज़ इतना बड़ा है, वो ईजिली इन दो इलेक्ट्रॉन्स को अकोमोडेट कर सकता है। तो इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शंस, ठीक है, आपने वर्ड सुना होगा इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन, मतलब इलेक्ट्रॉन्स के बीच की रिपल्शन यहाँ पे आपको बहुत कम देखने को मिलेगी due to the bigger size of these orbitals, it can easily accommodate these two electrons. ठीक है, इनको आसानी से ये पेयर्ड फॉर्म में जो है वो यहाँ पे कंसीडर कर सकता है। ठीक है, थ्री डी बहुत कम साइज़ का है, छोटे साइज़ का ऑर्बिटल है, दो इलेक्ट्रॉन्स को जब पेयर करेगा तो यहाँ पे इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलती हैं। तो यही केस है कि four D and five D elements के अंदर हमारे पास इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होती हैं वो कम होती हैं थ्री डी एलिमेंट्स के कंपैरिजन में। ठीक है, इसके अलावा हमारे पास जो लीगेंड और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स जो हमारे पास इंड्यूस स्प्लिटिंग होती है डी ऑर्बिटल्स की, वो भी ज़्यादा देखने को मिलती है five D and four D elements के केस में compare to that of our three D elements. ठीक है, तो अगर हमारे पास ज़्यादा स्प्लिटिंग देखने को मिलेगी आपके पास, ठीक है, अगर लीगेंड्स की वजह से हमारे पास ज़्यादा स्प्लिटिंग हो रही है, क्योंकि डेफिनेटली हमारे पास लीगेंड्स यहाँ पे हमारे जो ऑर्बिटल्स हैं, ठीक है, उनका साइज़ बड़ा है, तो लीगेंड जो है वो इफेक्टिवली जो है आपके पास ओवरलैप करेगा इन ऑर्बिटल्स के साथ। ठीक है, आपने क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के बेसिक पोस्टुलेट्स पढ़े भी होंगे, वहाँ पर आपने पढ़ा होगा कि हमारे पास जैसे जैसे साइज़ बढ़ता जाता है ऑर्बिटल का, ठीक है, हमारे पास जो, जो इंटरेक्शन होती है लीगेंड के साथ वो भी इतनी ज़्यादा इफेक्टिवली होती जाएगी, जिसकी वजह से हमारे पास क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग जो है उसकी स्ट्रेंथ भी बढ़ती जाएगी। ठीक है, तो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग जो है आपके पास फाइव डी ऑर्बिटल्स में ज़्यादा होगी compare to four D and three D elements. ठीक है, तो ये सारे के सारे फैक्टर्स जो है हमारे पास ये फेवर करते हैं लो स्पिन कम्प्लेक्सेस को, दैट इज़ अवर जहाँ पे हमारे पास स्पिन पेयर्ड कम्प्लेक्सेस बनेंगे। ठीक है, इसी की वजह से हमारे पास लो स्पिन कम्प्लेक्सेस बनते हैं। तो रूम टेम्परेचर के ऊपर जो हमारे पास वैल्यूज़ होंगी मैग्नेटिक मोमेंट की, ठीक है, this is far below the spin only moment. तो डेफिनेटली जब हमारे पास अनपे जब, जब हम इन कम्प्लेक्सेस को कंसीडर करेंगे जहाँ पे हमारे पास स्पिन पेयर्ड हमारे पास कम्प्लेक्सेस हैं, तो उनका यूज़ जो है हम अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए तो नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पे हमारे पास क्या होगा, वहाँ पे हमारे पास डेफिनेटली हमारे पास कम्प्लेक्सेस जो हैं वो स्पिन पेयर्ड ही होंगे, तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आपको कम ही देखने को मिलेंगे। तो इनका जो है हम यूज़ नहीं कर सकते हैं to determine the number of unpaired electrons, oxidation states, the energy of d orbitals, उनके जो लेवल्स होंगे, ठीक है, डी ऑर्बिटल एनर्जी लेवल्स, उनको हम डिटरमाइन नहीं कर पाएंगे। तो ये जो डिफिकल्टी हमारे पास अराइज होगी, this is mainly due to the spin orbit coupling which is exist in such cases for the heavier atoms. ठीक है, वहाँ पे आपके पास स्पिन ऑर्बिट कपलिंग आपको देखने को मिलेगी, तो इनकी वजह से हम वहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डाटा जो है, ऑक्सीडेशन स्टेट्स, इनको हम जो है वो ईजिली डिटरमाइन नहीं कर सकते। तो ये हमारे कुछ केसेस हैं, ठीक है, जि-, जिनके थ्रू जो हम Paramagnetism को हम बता सकते हैं कि कौन से फैक्टर्स हैं जो Paramagnetism को अफेक्ट करते हैं हमारे पास और किस तरह से जो है अफेक्ट करते हैं। ठीक है, so this is all about this lecture, so thank you very much.